रिसेंटली हम सभी ने Whatsapp पर, Instagram पर Child Adoption की कई सारी पोस्ट देखी होंगी। इन पोस्ट में बच्चों की जेंडर, एज जैसी कई सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है। पर क्या आप ये बात जानते हैं कि आप ऐसी पोस्ट को अपलोड करके, ऐसी पोस्ट को शेयर करके उन बच्चों की मदद नहीं कर रहे हैं, बल्कि उन बच्चों की ज़िंदगियों को मुश्किल में डाल रहे हैं। सभी लोग ऐसी पोस्ट को इसलिए सर्कुलेट करते हैं ताकि उन बेसहारा बच्चों को परिवार मिल सके, घर मिल सके, उन मासूम बच्चों की मदद हो सके। पर हमारा ये समझना ज़रूरी है कि ऐसी पोस्ट को शेयर करके हम ना ही सिर्फ उन मासूम बच्चों के लिए बल्कि ख़ुद के लिए भी कई तरह की प्रॉब्लम्स को न्योता दे रहे हैं। हम सभी के इंटेंशंस तो सही हैं, पर हमारा मदद करने का तरीका गलत है और इन गलत तरीकों की वजह से हम उन मासूमों की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल रहे हैं। इसलिए हम सभी का ये समझना ज़रूरी है कि किसी अनाथ बच्चे की मदद हम किस तरह कर सकते हैं और यदि आप किसी चाइल्ड को एडॉप्ट करना चाहते हैं तो उसका सही प्रोसीजर क्या है। तो यदि आप किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जो अनाथ हो चुका है और आप उसकी मदद करना चाहते हैं, या फिर आप चाहते हैं किसी बच्चे को अडॉप्ट करना, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, इन सभी पॉइंट्स पर बात करेंगे हम आज के वीडियो में। हेलो Indore, मैं हूं मनस्वी और आप देख रहे हैं इन्फो अनप्लग्ड। तो यदि आप किसी भी ऐसे बच्चे को जानते हैं जो कि अब अनाथ हो चुका है, तो उसकी मदद करने से पहले आप एक चीज़ को दिमाग में बैठा लें कि उस बच्चे की इन्फॉर्मेशन को आप किसी भी तरह किसी मैसेज के रूप में, किसी पोस्ट के रूप में सोशल मीडिया पे सर्कुलेट ना करें, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन यदि गलत हाथों में पहुंच जाती है तो उन मासूम बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है। इस तरह इन बच्चों की इन्फॉर्मेशन को शेयर करना, सर्कुलेट करना कानूनी तौर पर भी गलत और इलीगल है। और साथ ही यदि ये इन्फॉर्मेशन गलत हाथों में पहुंच जाएगी तो बच्चे ह्यूमन ट्रैफिकिंग या फिर चाइल्ड ट्रैफिकिंग का शिकार भी हो सकते हैं। तो चलिए पहले हम बात करते हैं कि यदि आप किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जो कि अब अनाथ हो चुका है पर आप उसे अडॉप्ट नहीं कर सकते हैं और आप चाहते हैं कि उस बच्चे को कोई और अडॉप्ट कर ले, तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले यदि आपको ऐसे किसी भी बच्चे की जानकारी मिलती है तो आप चाइल्ड लाइन को 1098 पर कॉल करें, बच्चे के बारे में जानकारी दें, या फिर आप पुलिस या बाल कल्याण समिति को भी इसकी जानकारी दे सकते हैं। दूसरा, आप अपने मन से इन बच्चों के हित में किसी भी तरह का फैसला लेने की कोशिश ना करें, क्योंकि अनाथ हो चुके सभी बच्चों के हित में फैसले लेने का काम बाल कल्याण समिति ही करती है। यदि आप पुलिस को और बाल कल्याण समिति को बिना इन्फॉर्म किए ऐसे किसी भी बच्चे को खुद अडॉप्ट कर लेते हैं या किसी को और को अडॉप्ट करने देते हैं तो आपको जेल भी हो सकती है और लाखों रुपए का जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि बिना इन्फॉर्मेशन के आप खुद से बच्चों को अडॉप्ट ना करें। चलिए अब हम बात करते हैं कि यदि आप किसी बच्चे को अडॉप्ट करना चाहते हैं तो आपको कौन सी चीज़ें करनी चाहिए और कौन सी चीज़ें नहीं।
पहले हम उन पॉइंट्स पर बात कर लेते हैं जो आपको किसी भी बच्चे को अडॉप्ट करने से पहले बिल्कुल करनी चाहिए। सबसे पहले राज्य सरकारों से अधिकृत अडॉप्शन एजेंसी से ही आप बच्चों को अडॉप्ट करें। अडॉप्शन के पहले सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी की ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट करें। इस वेबसाइट पर आपको एक बच्चे को गोद लेने के लिए किन नियमों का, किन कानूनों का पालन करना होगा, उससे जुड़ी सभी सही जानकारी मिल जाएगी। अडॉप्शन के लिए रजिस्ट्रेशन किया जाता है और आपसे अडॉप्शन के पहले कई सारे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं। ये सभी डॉक्यूमेंट्स अडॉप्शन के लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं और इसलिए गाइडलाइन के मुताबिक अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को ज़रूर अपलोड करें। ये थे वो कुछ पॉइंट्स जो आपको किसी भी चाइल्ड को अडॉप्ट करने से पहले करने चाहिए। पर कुछ पॉइंट्स ऐसे भी हैं जिनका ध्यान आपको Child Adoption के पहले रखना है और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको Child Adoption के पहले बिल्कुल नहीं करनी है। तो चलिए अब हम उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। डायरेक्टली बच्चे के रिलेटिव से, नर्सिंग होम से या फिर हॉस्पिटल से अडॉप्शन के विषय में संपर्क ना करें, क्योंकि किसी भी सरकारी संस्था को इन्फॉर्म किए बिना किए गए सभी अडॉप्शंस गैर कानूनी होते हैं, जिनके लिए आपको लाखों रुपए का जुर्माना और जेल भी हो सकती है। कारा की गाइडलाइंस में बताए गए शुल्क के अलावा किसी भी और तरह के शुल्क का भुगतान बिल्कुल भी ना करें। अडॉप्शन में डॉक्यूमेंट्स काफ़ी ज़रूरी होते हैं, इसलिए कोई भी गलत या फर्जी डॉक्यूमेंट अपलोड ना करें, वरना आपकी एप्लीकेशन खारिज भी की जा सकती है। ऐसे एजेंट से दूर रहें जो आपको अडॉप्शन के लिए गैर कानूनी तरीके से काम करने का सुझाव दे या फिर सलाह दे। याद रखिए कि Child Adoption एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, इसलिए Child Adoption की ये पूरी प्रोसीजर बहुत लंबी और जटिल होती है। तो ऐसे में आप अडॉप्शन के लिए कोई ईजी वे अपनाने के चक्कर में कुछ भी इलीगल ना करें, क्योंकि यदि आप कुछ भी इलीगल करते हुए पाए जाते हैं तो आप चाइल्ड ट्रैफिकिंग के आरोपी भी बन सकते हैं। आप किसी बच्चे को अडॉप्ट करने के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, आप कितने बच्चे अडॉप्ट कर सकते हैं और अडॉप्शन से जुड़ी ऐसी तमाम सारी जानकारी के लिए आप one eight double zero double one three double one पर कॉल कर सकते हैं या फिर कारा की हेल्प डेस्क को भी विजिट कर सकते हैं। तो यदि आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं और किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जिसने कोविड के चलते अपने माता-पिता को खो दिया है, तो उससे जुड़ी जानकारी आप 181 पर कॉल करके साझा कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए नंबर पर Whatsapp भी कर सकते हैं। मध्य प्रदेश शासन द्वारा ऐसे सभी बच्चे जिनके माता-पिता संक्रमित हैं उनके लिए फिट फैसिलिटी, तो ऐसे बच्चे जिन जो बेसहारा हो गए हैं, जिनके माता-पिता गुजर गए हैं, उनके लिए फॉस्टर केयर की शुरुआत की गई है। तो यदि आप भी किसी ऐसे बच्चे को जानते हैं जो कि इस मुश्किल समय में अनाथ हो गया है, तो उसकी मदद के लिए आगे आएं और उनसे जुड़ी जानकारी सही लोगों के साथ साझा ज़रूर करें। तो यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही ऐसी ही और रियल और अनप्लग्ड इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहिए Indore Talk.